नमस्ते, मैं अभिनव स्वागत करता हूँ आपका Lighthouse Souls से। इस वीडियो में बात करना हूँ कि TFT से किस तरह से हम एडिक्शन से मुक्ति पा सकते हैं, ठीक है? तो किसी भी प्रकार का एडिक्शन हो, वो स्मोकिंग एडिक्शन हो, वो अल्कोहल का एडिक्शन हो या ऑनलाइन गेमिंग का एडिक्शन हो या पोर्नोग्राफिंग पोर्नोग्राफी का एडिक्शन हो, किसी भी प्रकार का एडिक्शन जो रहता है उसको हम किस तरह से TFT से हील कर सकते हैं। तो TFT क्या है, TFT का एक बेसिक हीलिंग Protocol कैसा है, उस पर मैंने वीडियोस बना दिए हैं, वो आप देख सकते हो। ये वीडियो स्पेसिफिकली Addictions पे है और एडिक्शन के एल्गोरिथम और एडिक्शन पे हम कुछ और बातें करेंगे इस वीडियो में, ठीक है। पहला Disclaimer दैट ये कहीं न कहीं भी medical advice को रिप्लेस नहीं करता है। तो अगर आप पहले अपना डायग्नोसिस कराइए और अगर आपको अगर आप ऑलरेडी किसी ट्रीटमेंट में अंडरगो कर रहे हैं किसी डॉक्टर से, तो डॉक्टर के कंसल्टेशन में ही इसको करें, ठीक है। अच्छा, एडिक्शन देखो, इसमें कुछ पॉइंट्स मैं बता रहा हूँ, जो डॉक्टर रॉजर कैलाहन हैं, जिन्होंने ये TFT डिवाइस किया था, उनके ये थॉट्स पर्टिकुलर हैं कि एडिक्शन का एंग्जाइटी से बहुत बड़ा लिंकेज है और एडिक्शन इसलिए रहता है, addiction stands because there is a anxiety which supports it, ठीक है। एडिक्शन क्या है? एडिक्शन एक अटेम्प्ट है उस एंग्जाइटी को मास्क करने के लिए। वो कोई भी एंग्जाइटी हो सकती है, फाइनेंशियल एंग्जाइटी हो सकती है, करियर एंग्जाइटी, रिलेशनशिप एंग्जाइटी, किसी सेपरेशन एंग्जाइटी, कोई भी अलग अलग टाइप की एंग्जाइटी को मास्क करने के लिए पर्सन एडिक्शन का सहारा लेता है। तो पर्सन को लगता भी नहीं है कि वो एक्चुअली, उनको पता भी नहीं है कि वो एक्चुअली एंग्जाइटी है उनके अंदर, और उनके अंदर बस वो अर्ज रहती है एडिक्शन करने की, ठीक है, ताकि वो एंग्जाइटी उसमें मास्क आउट हो जाती है, कैंसिल हो जाती है कुछ टाइम के लिए, ठीक है। तो पर्सन एंग्जाइटी के लिए अवेयर नहीं होता, वो अवेयर होता है उस क्रेविंग, उस एडिक्टिव सब्सटेंस की क्रेविंग, क्रेविंग के लिए, ठीक है। तो what doctor Roger Callahan says is कि आप एंग्जाइटी के जो एल्गोरिथम है, अगर आप देखोगे सिंपल एंग्जाइटी पे अलग एक एल्गोरिथम है, कॉम्प्लेक्स एंग्जाइटी डिसऑर्डर के लिए अलग अलग से एल्गोरिथम है। आप वो आप वो अगर एल्गोरिथम यूज़ करते हो तो भी वो एडिक्शन में हेल्प करेंगे, बिकॉज रूट में तो एंग्जाइटी है, तो एंग्जाइटी क्लियर होगी तो अपने आप एडिक्शन भी क्लियर हो जाएगा। दूसरा वे आउट है कि आप एडिक्शन के एल्गोरिथम्स जो अभी मैं बताऊंगा वो आप यूज़ कर सकते हो। तो जितना एल्गोरिथम के एडिक्शन के एल्गोरिथम यूज़ करोगे उतना एंग्जाइटी भी क्लियर होती जाएगी। तो इसमें एडिक्शन के तो कुछ एल्गोरिथम्स हैं जो मैं बताऊंगा। इसमें इंपॉर्टेंट ये भी है कि P R P R correction जिसको बोलते हैं, साइकोलॉजिकल रिवर्सल करेक्शन, बार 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 करते जाना है। बिकॉज क्या होता है ना, एडिक्शन केसेस में बार बार वो रिलैप्स होने का चांस रहता है कि पर्सन वापस से यूज़ करना स्टार्ट करेगा। तो कंटिन्यूस बेसिस पे जब जब एडिक्शन के थॉट्स आए तब तक टैपिंग करके, और 15-20 बार दिन में ये side of the hand 15 times rubbing the sore spot and tapping under the nose, ऐसे पी आर रिवर्सल्स 15 से 20 दिन, 15 से 20 टाइम्स अ डे करना है अपने एडिक्शन को सोच के। और collarbone breathing 3 times a day, ये रिकमेंडेड है एडिक्शन के केस में। अच्छा, एल्गोरिथम क्या है एडिक्शन का मैं पहले बता देता हूँ। एल्गोरिथम बेसिकली मेन एल्गोरिथम एक है और then there are 3 alternate algorithms. तो अगर आप मेन एल्गोरिथम यूज़ करते हो उसमें आपको रिजल्ट नहीं मिल रहा है तो देयर आर थ्री, तीन और एल्गोरिथम्स है जो आप टेस्ट कर सकते हो, या फिर आप एंग्जाइटी का एल्गोरिथम यूज़ कर सकते हो, ठीक है। तो एल्गोरिथम क्या है, अंडर द आई, ठीक है, 5 टू 7 टाइम्स टैप करना होता है, अंडर द आर्म, ठीक है, यहाँ 5 टू 7 टाइम्स टैप करना होता है, एंड Collarbone. ये फर्स्ट यूज एल्गोरिथम है। Alternate algorithms are collarbone, under the eye, collarbone, ठीक है। ये सब मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएंगे, ठीक है, तो आपके रेफरेंस के लिए हो जाएंगे। Second alternate algorithm is under the arm, under the eye, collarbone, ये सेकेंड ऑल्टरनेट एल्गोरिथम है। थर्ड ऑल्टरनेट एल्गोरिथम है under the eye, collarbone, under the arm, collarbone, ठीक है। तो ये तीन ऑल्टरनेट एल्गोरिथम है। अभी TFT कैसे करना है, TFT में आपको एडिक्शन का जो भी थॉट है, ठीक है, आपको जब अर्ज होती है एडिक्शन की, ठीक है, उस अर्ज को अपने अंदर लेके आओ और ट्राई करो कि आप जब ये TFT का प्रोसेस करते हो, स्मोकिंग हो गया, ड्रिंकिंग हो गया, सबसे थोड़ा दूर रहो। स्मोकिंग का आपका सिगरेट का पैकेट होना ही नहीं चाहिए आपके पास, दूर कहीं, मतलब कहीं दे दो किसी को, या अल्कोहल है तो अल्कोहल से दे दो, वो बॉटल होनी नहीं चाहिए आपके पास। तो क्या होगा, अर्ज आएगी अपने अंदर। तो जब अर्ज आती है ना, तो उसी समय इसको अपने को टैपिंग करनी है। उस अर्ज को अपने अंदर लेके आओ और उसको ट्यून इन कर लो अपने माइंड को उस पर्टिकुलर अर्ज से, देन आप टैपिंग करो, जो भी प्रोटोकॉल्स दिए है उस पर टैप करो। नहीं सॉरी, उससे पहले एस यू डी मेजर करो कि 0 से 10 के स्केल पे कहाँ है मेरा ये कि, कितना है। 0 मतलब कोई प्रॉब्लम नहीं है, 10 मतलब मुझे अभी डॉक्टर के पास लेके जाओ। तो अगर आपको ऐसा लगता है कि 8 के लेवल पे है, ठीक है, तो अब आप टैपिंग करो, जो भी आप अभी हमने एल्गोरिथम डिस्कस किया वो आप टैप कर लिए। टैप करने के बाद वापस से देखो, वापस से वो अर्ज देखो कितनी है, एस यू डी वापस मेजर करो। सपोज एस यू डी 8 था पहले, अभी 6 या उससे कम हो गया है, तो 9 गैमा प्रोसीजर करना है। 9 गैमा प्रोसीजर कैसा, ये जो दो नकल्स है, ये नकल्स के बीच में ऐसे यहाँ पे आप रख के टैपिंग करोगे, कंटिन्यूस टैप करते करते आप करोगे, close your eyes, open your eyes, नीचे इधर राइट में, ठीक है, फिर क्लॉकवाइज, एंटी क्लॉकवाइज, ठीक है, हम्म, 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 1 2 3 4 5, हम्म, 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 हम्म। This becomes the 9 gamut procedure. तो ये आप 9 गैमेट प्रोसीजर कर सकते हो। और उसके बाद वापस से मेजर्स करो, जो भी आपके मेजर्स हैं, हमने जो भी एल्गोरिथम डिस्कस किया है वो मेजर्स करो और फिर वापस एसयूडी को मेजर करो। तो 6 का सपोज 4, 4 का सपोज जैसा भी जाता है, ठीक है। तो अगर वो 2 पॉइंट से कम नहीं होता है, जैसे 8 का है तो 8 ही है या 7 ही है, तो आपको क्या करना है, P R reversal. P R reversal is 15 बार कराटे चॉप पॉइंट पे टैपिंग करो, फिर वापस से अपने मेजर्स करो, ठीक है। और ये करते जाना है तब तक जब तक कि वो एस यू डी लेवल 0 तक नहीं हो जाए, ठीक है। अगर 2, 1 या 0 हो जाता है तो उस पर्टिकुलर इस पूरे बेनिफिट को, इस पूरे हीलिंग बेनिफिट को कंसोलिडेट करने के लिए हम लोग floor to ceiling eye roll करेंगे, जिसमें हम वापस गैमेट स्पॉट रहता है, ये गैमेट स्पॉट है, इस पर टैप करते वक्त ये नीचे से देखते हुए मैं, मेरा सिर नहीं नीचे जाएगा, मैं बस नीचे से देखते हुए ऐसे इस तरह आंखों को ऐसे ऊपर लेके जाना है, ठीक है। So this becomes the floor to ceiling eye roll is a rapid relaxation technique in, in itself. आप ये इन इटसेल्फ भी कर सकते हो। अच्छा, अभी ये करने के बाद अगर आपको रिलीफ नहीं मिल रहा है, अ, आपको स्टबर्न कुछ केसेस रहते हैं जिसमें रिलीफ नहीं मिलता, तो आप Collarbone exercise, breathing exercise कर सकते हो, उसका अलग वीडियो मैंने बनाया है, उससे ये रेजिस्टेंस चला जाता है। और अगर एडिक्शन करते हो दूसरे, अभी टैपिंग करते हो आपको दूसरी चीज़ें आ रही है, जैसे एंगर है, गिल्ट, शेम, एम्बेरसमेंट, तो उनके स्पेसिफिक, अ, टैपिंग के एल्गोरिथम्स हैं, उस पर अलग-अलग मैंने वीडियोस बनाए हुए हैं, आप वो देख दो। डिस-, डिस्क्रिप्शन में भी टैपिंग का रेफरेंस उसका एल्गोरिथम का मैंने, अ, दिया हुआ है, तो वो करके आप कर सकते हो। और अगर आपको 1 टू 1 मेरे से, मेरे साथ में, अ, कंसल्टेशन चाहिए, टैपिंग कंसल्टेशन, तो मैं वो भी करता हूँ, तो उसका लिंक भी डिस्क्रिप्शन में है, तो वो आप देख सकते हो। तो आई होप ये वीडियो आपको यूज़फुल हो, हुआ हो। अ, ये वीडियो देखने के लिए बहुत-बहुत धन्यवाद। Thank you so much, God bless you.